हेलो दोस्तों, CNC hub India YouTube channel में आपका स्वागत है। हम एक बार फिर हाजिर हैं आपके सामने एक नई video लेके। दोस्तों आज की इस video में हम बात करेंगे Rejection पंचिंग के बारे में। SAP के अंदर REJECTION को कैसे पंचिंग करते हैं, आज इस video में हम इसकी कंप्लीट प्रोसेस जानेंगे। फिर उस Rejection पंचिंग का जो प्रिंट होता है, प्रिंट कैसे निकालते हैं स्लिप का, और उसको जो हमारे REJECTION है उसको लास्ट प्रोसेस तक हम कैसे लेके जाते हैं, करते हैं। आप इस video को पूरा कंप्लीट देखिए, तभी ये video आपको समझ में आएगी। अगर आप कोई भी स्टेप मिस करेंगे तो ये आप प्रोसेस कंप्लीट नहीं कर पाएंगे SAP में। तो आइए चलते हैं video पे। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, जब भी आपकी Rejection पंचिंग करोगे तो आपको एम बी फिफ्टी टू में खोल के उसका स्टॉक चेक करना है। जैसे कि ये मैं कोई भी एक आइटम कोड है एम बी फिफ्टी टू पे मैंने ओपन करके ये स्क्रीन खोल ली है। अगर आपको M B fifty two use करना नहीं आता तो मैंने ऑलरेडी उस टॉपिक पे video बना चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में उस video का लिंक है, आप जाके वो video देख सकते हैं कि कैसे एम बी फिफ्टी टू use करते हैं। तो अब मैंने क्या किया, अब मैंने सबसे पहले यहाँ पे एक कोड लिया जो फ्लेंज हाउसिंग मशीन का है। अब मैं इस पर सबसे पहले चेक करूँगा कि यहाँ पे क्वालिटी इंस्पेक्शन के अंदर मेटल है भी है नहीं भी। सबसे पहले Rejection पंचिंग की कंडीशन यही है कि क्वालिटी इंस्पेक्शन के अंदर यहाँ पे मेटल होना चाहिए। दोस्तों जैसे ये मेरी मशीनिंग की मशीन शॉप की लोकेशन है, यहाँ पे दस पार्ट है जो मैं पंच कर सकता हूँ। अगर मेरे को ग्यारह पार्ट पंच करने हैं या पचास पार्ट पंच करने हैं, सौ पार्ट पंच करने हैं तो मैं वो नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि यहाँ पे जो क्वांटिटी है क्वालिटी इंस्पेक्शन में वो बहुत कम है। तो अगर मुझे ज़्यादा पार्ट पंच करवाने हैं तो मुझे पहले प्रोडक्शन पंचिंग करवानी पड़ेगी। प्रोडक्शन पंचिंग की भी मैं ऑलरेडी video बना चुका हूं, आप वो देख के प्रोडक्शन पंचिंग कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में उस video का भी लिंक है। तो अब क्या करना है, मेरे को सपोज कि मुझे दस से ही कम रखनी है कोई REJECTION, मेरे पास REJECTION चार पांच पार्ट हैं, मुझे वो REJECT करने हैं, तो मेरा ये दस पार्ट से मेरा यहाँ पे क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा और मैं उसको आसानी से REJECT कर सकता हूँ। तो आइए मैं आपको प्रोसेस समझा देता हूँ कि कैसे आपको Rejection पंचिंग कर, करनी है। एग्जाम्पल लेके आप उसी बेस पे अपना जो REJECTION है वो पंच कर सकते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है दोस्तों, मेन स्क्रीन पे जाएंगे और यहाँ पे Q A thirty two command को सर्च करेंगे, टी कोड को सर्च करेंगे। ये होता है change data for inspection lot. आप यहाँ से भी क्लिक करके इसके अंदर एंटर हो सकते हैं और यहाँ पे टाइप करके डायरेक्ट एंटर करके भी यहाँ पे एंटर हो सकते हैं। उसके बाद इस टाइप से इंटरफेस आएगा।
यहाँ पे आपको आपका प्लान डालना है। यहाँ पे आपको ये डेट वगैरह खुद डली आ जाएंगी उसके अंदर। यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, वहाँ पे जो आइटम कोड आपको REJECT करना चाहते हैं आप उसको यहाँ पे डालना है और यहाँ से आपको एग्जीक्यूट करना है। और कई बार क्या होता है दोस्तों कि आपको वो लोट नहीं मिलता क्योंकि यहाँ पे डेट की रिस्ट्रिक्शन लगी हुई लगी हुई है। तो आप यहाँ से ये option select all inspection lot करके भी यहाँ से एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो आपके पास जितने भी लोट होंगे इंस्पेक्शन करने के लिए वो सारे के सारे आ जाएंगे। कई बार ऐसा होता है कि एम बी फिफ्टी टू पे दिखा रहा है लेकिन यहाँ पे इंस्पेक्शन लोट में नहीं दिखा रहा, तो उस केस में सिलेक्ट ऑल इंस्पेक्शन लोट करेंगे और उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके एंटर हो जाएंगे। अब मैं यहाँ पे एंटर हो गया तो सबसे पहले मुझे क्या है दोस्तों कि इस यहाँ पे इंस्पेक्शन के लिए मेरे को लोट दिखाई दे रहा है कि जो आइटम कोड ये है, प्लांट ये है और इसमें क्वांटिटी मेरे पास दस क्वांटिटी है। तो अब मेरे को क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे REJECTION पंचिंग करने के लिए मेरे को इस वाले बटन पे क्रिएट, क्रिएट डिफेक्ट पे क्लिक करना है। क्रिएट डिफेक्ट पे जैसे मैं क्लिक करूँगा तो वैसे ही मेरे पास ये विंडो खुल के आएगी। इसमें आपको दोस्तों यहाँ पे आप इंस्पेक्टर का नाम, खुद का नाम डाल सकते हैं, बाकी इसमें कुछ डालना नहीं है। तो उसके सिवा आपको इसमें क्या करना है, एंटर करना है। जैसे आप एंटर करेंगे इस टाइप से विंडो खुलेगी। आपको इस पर इंस्पेक्शन लोट पे टिक करके यहाँ पे ग्रीन जो टिक का निशान है इस पर ओके कर देना है। उसके बाद आपकी ये विंडो खुलेगी। इस विंडो में दोस्तों आप देख सकते हैं कि सबसे पहले आपको क्या डालना है, डिफेक्ट टाइप डालना है कि किस टाइप का डिफेक्ट हुआ है आपके REJECTION में जो आप पंच करना चाहते हैं। अब मैं यहाँ डिफेक्ट टाइप के जो साइड में ये बटन है मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये विंडो खुलेगी। इस विंडो में आप देख सकते हैं कि जैसे कि मेरे को असेंबली का डालना है, ब्रेक लाइन डिफेक्ट डालने हैं, बफिंग का डालना है या कस्टमर रिटर्न डालना है। बेसिकली मेरे पास वो जो REJECTION है वो किस टाइप का है। अब मेरे पास जो REJECTION है वो डाई कास्टिंग का भी हो सकता है, फेटलिंग का भी हो सकता है, मशीनिंग का भी हो सकता है। ये सारे ऑप्शंस ऑलरेडी आपको SAP में मिलेंगे। जैसे कि अब डाई कास्टिंग का डिफेक्ट है तो मैं इस साइड वाले बटन पर क्लिक करूँगा। इस बटन पर क्लिक किया तो मेरा यहाँ पे ये शो हो जाते हैं, यहाँ पे इसके डिफेक्ट्स आ जाएंगे। अब इसके डिफेक्ट्स में जैसे कि सबसे पहले दोस्तों मान लो कि ब्लो होल है, मैं ब्लो होल पर क्लिक करूँगा। ब्लो होल पे क्लिक कर दिया मैंने, डेंट पे क्लिक कर दिया मैंने, क्रैक पे क्लिक कर दिया और यहाँ इसके बाद मैं यहाँ पे जो ये कॉपी वाला बटन है यहाँ पे राइट टिक वाला, मैं इसको क्लिक करूँगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो उस टाइप से दोस्तों यहाँ पे ये मेरे सारे डिफेक्ट यहाँ पे आ गए हैं ऑलरेडी। अब इसमें मेरे को क्या करना है दोस्तों, मेरे को यहाँ पे क्वांटिटी डालनी है इनकी। अब इस पे मैं यहाँ पे दो क्वांटिटी यहाँ डाल देता हूँ, एक क्वांटिटी यहाँ पे, एक क्वांटिटी यहाँ पे, कि मेरे टोटल पाँच पार्ट REJECT हुए हैं। सपोज करता हूँ मैं, सिर्फ आपको प्रोसेस समझा रहा हूँ कि किस टाइप से प्रोसेस करते हैं। तो इस केस में क्या है दोस्तों, दो पार्ट मेरे ब्लो होल में REJECT हुए हैं, एक पार्ट मेरा डेंट में REJECT हुआ है कास्टिंग डेंट में, और दो पार्ट मेरे क्रैक में REJECT हुए हैं। अगर मेरे को और Rejection पंचिंग करनी है तो उसका लिए क्या करूँगा मैं दोस्तों, यहीं साइड पे इस वाले बटन पे क्लिक करके यहाँ साइड से ऑप्शन खुल जाएंगे, मशीन के भी डिफेक्ट मैं इसी में डाल सकता हूँ। आप नंबर ऑफ़ डिफेक्ट इसके अंदर डाल सकते हैं इस टाइप से दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन है, अगर आप चाहते हैं कि कोई कमेंट आप लिखना चाहते हैं इसके यहाँ पे, तो आप वो कमेंट लिख सकते हैं। और उसके बाद आप इसको क्या करेंगे, यहाँ से सेव कर देंगे। जैसे ही आप सेव के बटन पे क्लिक करेंगे तो आप दोबारा से उसी विंडो पे पहुँच जाएंगे। तो अब आपको इसमें क्या करना है दोस्तों, इसमें आपको यूजर यूजेस डिसीजन करना है। इस बटन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे, पहले हमने क्रिएट डिफेक्ट किया था, अब हम ये वाला करेंगे। इस बटन पे क्लिक करेंगे। इस बटन पे क्लिक करते ही हमारी एक नई विंडो खुलेगी। नई विंडो में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है ऑलरेडी कि डाई कास्टिंग की REJECTION है, दो पार्ट ब्लो होल में है, एक पार्ट डेंट में है, दो पार्ट क्रैक में है। यहाँ से यूडी कोड में हमने ए सी वन डाला है। ये कंपनी टू कंपनी वेरी कर सकता है दोस्तों, आप पता कर सकते हैं कि आपकी कंपनी में क्या यूज होता है। आप पहले ये डाल के चेक कर लें, अगर नहीं आ रहा है तो आप ये कंफर्म करते कर सकते हैं आपके IT department से। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, उसके बाद हमें इंस्पेक्शन लोट है जो दोस्तों इस वाला, इस पर हमें क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे कि नई विंडो खुलेगी। इसमें आप देख सकते हैं कि दोस्तों टोटल क्वांटिटी कितनी है हमारी दस, और हमें हम कितनी क्वांटिटी को पास कर रहे हैं दोस्तों, ये है टू अनरिस्ट्रिक्टेड यूज़। इसका मतलब क्या है दोस्तों कि इतनी क्वांटिटी को हमने पास कर दिया आगे जाने के लिए। तो दस में से हमने पाँच को तो REJECT किया है और पाँच को पास किया है, तो यहाँ पे हम पाँच क्वांटिटी डाल लेंगे। और टू ब्लॉक स्टॉक, हम यहाँ पे ब्लॉक स्टॉक कितना डालेंगे, पाँच का। यहाँ पे देखो to unrestricted use is equal to total minus के डिफेक्ट क्वांटिटी। मान लो कि हमने यहाँ पे अगर सौ क्वांटिटी होती तो हम यहाँ पे नाइन्टी फाइव डालते, क्योंकि हमने पाँच ही पार्ट REJECT किए हैं। अगर यहाँ पे एक हज़ार होते तो हम नौ सौ पचानवे डालते। और यहाँ पे ब्लॉक क्वांटिटी स्टॉक में वो क्वांटिटी आएगी जिसकी दोस्तों जो हमें ब्लॉक करनी है, जितनी भी हमने क्वांटिटी REJECT करनी है। उसके बाद यहाँ पे लोकेशन चेंज करेंगे दोस्तों, यहाँ पे जो लोकेशन आएगी वो एस टी जीरो थ्री करेंगे ब्लॉक के, के सामने, क्योंकि जो एस टी थ्री जीरो लोकेशन है वो किसकी है, स्टोर REJECT स्टोर की लोकेशन है। तो इस पर क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद हमें यहाँ से सेव का ऑप्शन है, सेव का ये वैल्यूज़ को सेव कर देना है। जैसे ही मैंने इस वैल्यू को सेव किया तो मैं दोबारा से इस विंडो पे आ जाऊंगा और अगर इस विंडो पे रेफरेंस करके चेक करता हूं तो ये मेरा इंस्पेक्शन लोट यहाँ से जा चुका है दोस्तों। इसका मतलब कि मेरी REJECTION पंचिंग हो चुकी है। अब दोबारा से मैं एम बी फिफ्टी टू पे जाता हूँ। एम बी फिफ्टी टू पे जाके मैं चेक करता हूँ कि जो मैंने पाँच क्वांटिटी मैंने पास कर दी थी वो क्वांटिटी तो इसके अंदर ऐड हो चुकी हैं, क्योंकि ये नाइन सिक्सटी फोर थी क्वांटिटी पहले, यहाँ पे पाँच क्वांटिटी इसके अंदर ऐड हो चुकी हैं। और जो मेरी पाँच क्वांटिटी है, पांच क्वांटिटी मेरी वो REJECT स्टोर में यहाँ पे दिखा रहा है, जहाँ पे पहले जीरो जीरो दिखा रहा था एस टी जीरो थ्री पे। अब ये क्या है दोस्तों, ब्लॉक है। इस ब्लॉक क्वांटिटी को हमें कहाँ लेके आना है, अनरिस्ट्रिक्टेड क्वांटिटी पे लेके आना है। इस क्वांटिटी को हम यहाँ से लेके यहाँ ट्रांसफ़र करेंगे, इसको यहाँ से लेके यहाँ पे ट्रांसफ़र करेंगे। उसके लिए क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले हम स्लैश एन करके वापस से मेन स्क्रीन पे जाएंगे SAP की, और वहाँ पे क्लिक करेंगे मीगो underscore T R transfer posting. ये बेसिकली ट्रांसफ़र पोस्टिंग के लिए यूज होता है। अब इसके अंदर दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे इस टाइप से जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे डबल क्लिक, तो आप इस विंडो में पहुंच जाएंगे। इसमें ट्रांसफ़र पोस्टिंग में आपको यहाँ पे सबसे पहले डालना है इंडिविजुअल स्लिप, कि आपकी इंडिविजुअल स्लिप है या individual slip with inspection test है या कलेक्टिव स्लिप है। तो हमारी क्या है दोस्तों, इंडिविजुअल स्लिप है, तो इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आइटम कोड डाल देंगे। आइटम कोड डालने के बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, क्वांटिटी डाल लेंगे अपनी, इस लोकेशन डाल लेंगे और प्लान डाल देंगे। उसके बाद हमें यहाँ से चेक करना है पहले, और उसके बाद अगर कोई अलार्म नहीं आ रहा है तो उसके बाद हमें यहाँ पे पोस्ट कर देना है। जैसे हम इसको पोस्ट करेंगे तो इस टाइप का हमारे पास ये हमारी वैल्यूज़ पोस्ट हो चुकी है। अब दोबारा से हम एम बी फिफ्टी टू पे जाके चेक करेंगे तो ये जो ब्लॉक क्वांटिटी थी, ये ब्लॉक क्वांटिटी उठ के कहाँ पे आ चुकी है, अनरिस्ट्रिक्टेड पे आ चुकी है दोस्तों। यहाँ से उठ के ये यहाँ पे आ चुकी है। अब इस क्वांटिटी को फर्दर हमें आगे क्या क्या काम होंगे, क्या क्या प्रोसेस होंगी, वो भी हम इसी video में जानेंगे। लास्ट तक देखते रहिए दोस्तों, क्योंकि यहाँ तक REJECTION पंचिंग की प्रोसेस कंप्लीट अभी नहीं हुई है। अगर आप यहाँ पे से बंद कर देंगे तो आप मिस कर जाएंगे कि ये कंप्लीट प्रोसेस होगी कैसे। उसके बाद दोस्तों क्या करना है आपको, दोबारा से SAP की नई विंडो खोलेंगे। हमने पहले यहाँ से क्या किया था दोस्तों, मीगो टी आर किया था ट्रांसफ़र पोस्टिंग के लिए, लेकिन अब हम करेंगे मीगो underscore G I goods movement के लिए। अब गुड्स मूवमेंट पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे इस पर, उस टाइप से हमारी एक विंडो खुल के आएगी। इस विंडो में हमें क्या करना है दोस्तों, यहाँ से लोकेशन सेलेक्ट करनी है सबसे पहले यहाँ से five five one. Five five one location क्या करती है दोस्तों कि जो भी हमारे क्वांटिटी REJECT किया है उस क्वांटिटी को वो SAP से हटा देती है, मतलब कि वो कहीं पे भी शो नहीं करेगा। अब वो ये फाइव फाइव वन करेंगे। फाइव फाइव वन के लिए हमें क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले आइटम कोड डाल लेंगे पार्ट का, उसके बाद यहाँ पे क्वांटिटी डाल लेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे लोकेशन डाल लेंगे उसकी, उसका प्लान डाल लेंगे और यहाँ पे कॉस्ट सेंटर डाल देंगे। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे पोस्ट करना है। जैसे ही आप इसको पोस्ट कर देंगे, हमने ये पोस्ट कर दी, उसके बाद इस डॉक्यूमेंट नंबर को हमें क्या करना है, कॉपी कर लेना दोस्तों, इसको कॉपी कर लेना या कहीं पे लिख लेना है। उसके बाद आप जाकर चेक कर सकते हैं दोस्त दोबारा से एम बी फिफ्टी टू पे कि जो आपकी वो क्वांटिटी एस टी जीरो थ्री पे थी वो वहाँ से गायब हो चुकी है, SAP में अब वो क्वांटिटी है ही नहीं, वो शो ही नहीं कर रही है। तो अब इस केस में हमें क्या करना दोस्तों, जो भी हमने ये अभी जो भी हमने ये वैल्यूज थी जो हमने पोस्ट किया था, ये मेटल डॉक्यूमेंट नंबर था दोस्तों, इस वाले डॉक्यूमेंट नंबर को हमने क्या करना है, कॉपी कर लिया था। अब यहाँ पे इसको हमने पेस्ट करना है, दोबारा से पेस्ट क-, क-, करेंगे और प्रिंट निकालेंगे। प्रिंट कैसे निकालेंगे दोस्तों, Z S C R A P scrap print, ये हमारी क्या रहती है, प्रिंट करने की कमांड रहती है प्रिंट स्क्रैप की। इस पर डबल क्लिक करेंगे, जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो ये इस टाइप से यहाँ पे इस वाले मटेरियल डॉक्यूमेंट पे यहाँ पे पेस्ट कर देंगे उस वैल्यूज़ को, उसको, और यहाँ से एग्जीक्यूट करेंगे। एग्जीक्यूट करने के बाद देख सकते हैं दोस्तों कि आपकी स्लिप बन के रेडी हो गई है। इसमें आपका आइटम कोड है, आपके आइटम कोड का नाम है, उसके बाद आपका मटेरियल कौन सा लगा हुआ था उस पार्ट में वो आ गया, उसके बाद क्वांटिटी कितने REJECT की वो आ गई, उसका वेट कितना है वो आ गया, पर पीस वेट, उसका टोटल वेट कितना है वो आ गया। और उसके बाद दोस्तों हमने फाइव फाइव वन किया था। कई कंपनियों में दोस्तों यहाँ तक हमारा काम हो जाता है ऑलमोस्ट, हम ये स्लिप निकाल के दूसरे डिपार्टमेंट को जहाँ पे REJECTION देते हैं वहाँ पे दे देते हैं और हमारे SAP की प्रोसेस कई जगह पे कई कंपनियों में कंप्लीट हो जाती है। लेकिन कई कंपनियों में इससे थोड़ा एडवांस और काम करते हैं कि हमने अभी इसको पंच तो कर लिया है, लेकिन अब अभी हम इसको क्या करते हैं, एल्यूमिनियम अलॉय के अंदर मिक्स करेंगे कि हमने अब इसको मेटल तो बना दिया है, अब हमने इसको REJECT करते हैं क्वांटिटी को, लेकिन अब इसको हम दोबारा से मेटल बना के क्रिएट करेंगे, एनालाइजर बनाएंगे। तो वो किस टाइप से करेंगे दोस्तों, हम दोबारा से यहाँ से मीगो underscore G I goods movement पर क्लिक करेंगे। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमने पहले फाइव फाइव वन किया था, अब दोस्तों हम यहाँ से फाइव फाइव टू करेंगे। फाइव फाइव टू क्या होता है दोस्तों, किसी भी चीज़ का SAP के अंदर स्टॉक क्रिएट करने के लिए हम फाइव फाइव टू यूज़ करते हैं। ये हम नेक्स्ट video में मैं बताऊंगा कि हम किसी पार्ट के साथ भी ऐसे कर सकते हैं। नेक्स्ट video में मैं आपको फाइव फाइव वन और फाइव फाइव टू बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करने वाला हूँ, वो ज़रूर देखिए। अभी आपको क्या करना है, इसके अंदर फाइव फाइव टू करेंगे। आपको यहाँ पे जो आपका मटेरियल का स्लिप नंबर था वो आपको यहाँ पे डाल देना है। जैसे आप ये डाल लेंगे तो यहाँ पे आपको क्या करना है, रनर राइजर सेलेक्ट करना है कि रनर राइजर ए डी सी ट्वेल्व जिससे ये बना है उसको सिलेक्ट कर लेना है। उसमें हम कितना ऐड करना चाहते हैं जितना हमने REJECT किया है, 2.5 केजी हमने इसके अंदर ऐड करना है। लोकेशन क्या है, एस टी जीरो थ्री से हम इसको लोकेशन करना चाहते हैं। प्लांट बारह बारह और कॉस्ट सेंटर हमने डाल दिया। उसके बाद हम चेक करेंगे और इसको पोस्ट कर देंगे। इस टाइप से दोस्तों ये डॉक्यूमेंट नंबर आ जाएगा। अब हमारा क्या था दोस्तों, हमने सबसे पहले एम बी फिफ्टी टू पे क्वांटिटी चेक की SAP में कि कितनी क्वांटिटी हमने टोटल हमारे पास है इंस्पेक्शन करने के लिए। उस क्वांटिटी में से हमने कुछ पार्ट को REJECT किया, फिर हमने उस पार्ट को REJECT करके ब्लॉक किया। ब्लॉक करने के बाद हम उस क्वांटिटी को अनरिस्ट्रिक्टेड पे लेके यहाँ आए। उसके बाद हमने उसको क्या किया दोस्तों, फाइव फाइव वन किया। उसके बाद हमने स्लिप निकाल दी। उसके बाद हमने दोस्तों को फाइव फाइव टू करके एनालाइजर पे ऐड भी कर दिया उसके वेट को। तो ये पूरी पूरी दोस्तों कंप्लीट प्रोसेस होती है REJECTION पंचिंग की। तो आ, मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को ये video अच्छी लगी है, आपको ये video प्रोसेस समझ में आई है। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करके मैं video के नीचे पूछ सकते हैं, मैं आपकी ज़रूर हेल्प करूंगा। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video. हम नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट video में मिलेंगे एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video again.